नमस्कार, स्वागत करते हैं आज की बेहद बड़ी खबर से और खबर निकलकर सामने आ रही है बिग Breaking News और बड़ी खबर है कि बिहार में सत्ता परिवर्तन के नए दृश्य को देखने के बाद में अब नीतीश और तेजस्वी यादव कुछ नया कर सकते हैं और ऐसे में क्या है नई खबर देखते हैं विस्तार से। पर बिना किसी देरी के इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। राजस्थान में भी बदलने वाला है, सत्ता का परिवर्तन होगा। वसुंधरा को सीएम ना बनाने के बाद में नाराज़ विधायक हो सकते हैं कांग्रेस में शामिल। सूत्रों के हवाले से बेहद बड़ी जानकारी सामने आई। तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बनाने की बड़ी कवायद और तैयारी करते नज़र आ रहे हैं और इस दौरान बेहद ही बड़ी और महत्वपूर्ण जानकारियाँ भी सामने आ रही है, जो आपको विस्तार से अवगत कराएँगे, समझाने का प्रयास करेंगे। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जीतन राम मांझी ने दो हज़ार चौबीस के चुनाव में पार्टी के प्रचंड बहुमत और बड़ी सफलता के लिए जी हाँ तमाम तेजस्वी यादव और अन्य बड़े नेताओं से मिलते जुलते नज़र आ रहे हैं। उस दौरान नई प्रकार की खबरें भी सामने आ रही है। खबरों में विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे, जानने का बड़ा प्रयास करेंगे किस तरीके से लगातार एक बार फिर से जी हाँ लंबा प्रयास किया गया है और भूमिहीनों को भूमि दिलाने के लिए सरकार और कवायद को लेकर के बड़ी जानकारी सामने आ रही है। खबरों में जानेंगे किस तरीके से स्कूटी वितरण योजना को लेकर के बिहार सरकार भी महिलाओं को मज़बूत करने के लिए कुछ नया और बेहतर करने जा रही है। साथ ही साथ दोस्तों, आज की बड़ी खबरों में विस्तार से समझाने का प्रयास करेंगे और एक एक खबरों पर अवगत कराएँगे कि किस तरीके से नीतीश कुमार ने अपने अधिकार के अंदर लड़ाइयों को बेहतर तरीकों से लड़ने का मूड मिजाज और तैयार कर लिया है खेमा। आज की बड़ी खबरों में जानकारी देंगे किस तरीके से अलग अलग जतौर तरीकों से जी हाँ कहीं ना कहीं क्राइम के कंट्रोल को किया जा रहा है। क्राइम कंट्रोल करने के लिए दिशा निर्देश दिया जा रहा है और इसके साथ बड़ी खबर में विस्तार से समझने का बड़ा प्रयास करेंगे कि आखिरकार किस तरीके से स्मार्टफ़ोन से आपको भी थोड़ा सा दूरी बनाना चाहिए, क्योंकि इस वक्त की बड़ी खबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। खबरों में जानने का प्रयास करेंगे किस तरीके से मायावती ने 2024 की लोकसभा चुनाव में ममता और तमाम अन्य बड़े नेताओं को मात देने की सबसे बड़ी तैयारी उन्होंने की है। और इसके साथ ही दोस्तों, बात करेंगे डीजल और पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के बारे में। सरकार पर आ रहे तमाम प्रेशर और दबाव को लेकर के जहाँ सरकार और सिस्टम सो रही है, लापरवाही के साथ अन्य प्रकार की खबरें सामने आ रही है। तो खबरें इस वक्त जातीय जनगणना का असर को लेकर के भी है। जहाँ जातीय जनगणना का जादू ना चल पाने से नाराज़ कुछ लोगों ने जातीय जनगणना को विशेष तौर पर इसे असफल बताता शुरू कर दिया है। साथ ही साथ दोस्तों, आज की बड़ी खबरों में विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे किस तरीके से लगातार जी हाँ अशोक गहलोत की राजनीतिक नए पहलुओं पर मज़बूत ताकत का एक नया पैगाम लिखती चली जा रही है। साथ ही साथ एलपीजी सिलेंडरों की बढ़ती कीमत 2024 में चुनाव हराने के लिए काफ़ी हो सकती है, क्योंकि लगातार एलपीजी सिलेंडरों पर जी हाँ कमिटमेंट और वादे और बातें लगातार की जा रही है। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे किस तरीके से जी हाँ एक बार फिर देश में पूरी तरीकों से जी हाँ केंद्र के अंदर से आने वाले आदेश नए तरीके के हैं जो चौंकाने वाले नए रिजल्ट को देंगे। नीतीश कुमार ने बताया कि वो प्रधानमंत्री के चेहरा बिल्कुल नहीं है, पर प्रधानमंत्री बनाएँगे ये तय है, प्रधानमंत्री बनाएँगे ये तय है। नीतीश कुमार का बड़ा कमिटमेंट और बड़ी जानकारी। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे किस तरीके से चिराग पासवान ने 2024 की लोकसभा चुनाव में पार्टी को मजबूत करने और सिस्टम के अंदर ताकतों को आगे बढ़ाने का प्रयत्न करते नजर आए हैं। साथ ही साथ आज की बड़ी खबरों में जानेंगे किस तरीके से लगातार मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने 2024 की लोकसभा में अपनी तमाम ताकतों को मजबूत किया है। साथ ही साथ दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर एनसीपी प्रमुख शरद पवार को लेकर आ रही है। शरद पवार ने साफ स्पष्ट शब्दों में कहा है, मैं किसी से कोई कंपटीशन नहीं रखता, मैं सिर्फ और सिर्फ ईमानदारी से खुद को मजबूत करना जानता हूं और मैं जितना मजबूत होऊँगा उतना ताकतें मजबूत होगी। दोस्तों बात करेंगे किस तरीके से बढ़ते क्राइम को रोकने के लिए, क्राइम की यानी घटनाओं को रोकने के लिए एक बहुत बड़ा प्रयोग और बड़ी सफलता भी सामने आई है, इस पर भी करेंगे विस्तार से बात। जी हाँ, और इसके साथ ही दोस्तों आज की बड़ी खबर में बात करेंगे अखिलेश यादव के 2024 के किस निर्णय को लेकर के कहानियां अलग अलग ताकतों के साथ मजबूत किया जा रहा है। साथ ही साथ निर्वाचन आयोग के लिए गए तमाम बड़े फैसलों को यह सम्मान के साथ आप तक पहुंचाने का हमारा पहला प्राथमिकता होगा। दोस्तों दोस्तों आज की बड़ी खबरों में बात करेंगे मल्लिकार्जुन खड़गे आखिरकार किस तरीके से देश में एक नई क्रांति लाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, देश में किस नई क्रांति की मांग वह कर रहे हैं और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के लिए सज धज कर तैयार हुआ अयोध्या। रामलला के मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा हेतु यहाँ आने वाले श्रद्धालु भक्तों का भी स्वागत में अयोध्या जुट गया है। तो दोस्तों इसके साथ छोटी बड़ी खबरों को विस्तार से बताने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर करना ना भूलिएगा। देखते हैं खबरों को। शुरुआत करते हैं बेहद बड़ी खबर से। खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त जी हां साफ तौर पर चिराग पासवान को लेकर के। चिराग पासवान ने बताया कि हम उन्नति, विकास और ताकतों के बदौलत जी हां बीजेपी के अंदर रह करके भी बीजेपी को मजबूत करना जानते हैं और ऐसे में चिराग पासवान आने वाले वक्त में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान के लिए हित में किए गए सभी फैसलों के सम्मान की बड़ी बातों को कहते नजर आएंगे। बड़ी और महत्वपूर्ण खबर तो यह भी है कि तेजस्वी यादव ने 2024 की तैयारियों को संपन्न किया है, तैयारियों को लगातार बेहतर बनाया है, उम्मीद की नए सूर्योदय का शुरुआत किया है। पर उसके साथ ही उनके तमाम चाहने वाले लोगों ने कहा कि तेजस्वी को मुख्यमंत्री का एक बेहतर चेहरा माना जा रहा है और नीतीश कुमार को पद से इस्तीफा दे, तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बना देना चाहिए। यह तैयारियाँ तो पहले से की जा रही है, इन बातों को पहले से कही जा रही है। सिर्फ आज फॉर्मेलिटी या यूँ कहें कि साफ तौर पर तेजस्वी यादव के लिए यह बातों का कहना, इन बातों के लिए खुद में यह समर्पित होना, ताकतों को मजबूत करने के लिए बेहतर उम्मीदवारी करना, यह कोशिश करना, यह संदर्भ की बेहतर लड़ाई लड़ना, यह ताकत लगातार यह हुजूम के तौर पर आगे बढ़ रहा है। खैर, अब इसके बारे में आप जो कुछ भी सोचते हैं, जो कुछ भी जानते हैं, अब अपनी राय कमेंट में ज़रूर लिख करके बताइएगा। इंतज़ार तो आप ये कमेंट का करेंगे ही। बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लड़े जाने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर के बेहतर और बड़ी जानकारी सामने आ रही है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव में अपने कैंडिडेटों को मजबूत करने के लिए पूरी कवायद करनी शुरू कर दी है। ताकतों के बदौलत प्रधानमंत्री ने कहा, हैट्रिक मारने से कोई नहीं रोक सकता। हम लगातार देश हित में फैसले लेते हैं और देश के लोग हमारे हित में फैसले लेंगे, हमें उम्मीद है। बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है राहुल गांधी को लेकर के। राहुल गांधी का प्रधानमंत्री बनने का सपना साकार हो या ना हो, पर राहुल ने यह भी कह दिया है कि अगर प्रधानमंत्री बने तो इन लोगों से ज़्यादा बेहतर और इन लोगों से ज़्यादा सफिशिएंट काम करना, या यूँ कहें कि एजुकेशन पर भारत को आगे ले जाना, पटल को मजबूत करना, यह हमारी पहली प्राथमिकता होगी। हम एजुकेशन के फील्ड में भारत को बहुत आगे ले जाएँगे, हम शिक्षा के दृष्टिकोण से भारत को आगे बढ़ाएँगे। बहुत बड़ी खबर और बड़ी बड़ी जानकारी सामने निकल करके आ रही है इस वक्त। अमित शाह ने साफ तौर पर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने से इनकार कर दिया है। शायद नीतीश कुमार के बार-बार कहे जाने कि विशेष राज्य का दर्जा बिहार को दिया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं यह अमित शाह को नागवार गुजर रहा है। अमित शाह ने इस बात से पहले भी इनकार किया था और एक बार फिर से इनकार करते नजर आ रहे हैं। और अमित शाह ने साफ तौर पर इशारों में ही कह दिया है कि शायद वह दे पाना और इसके साथ वो कर पाना बड़ा मुश्किल होगा। बड़ी और महत्वपूर्ण खबर यह भी है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में तमाम वक्त बचे हुए थोड़े बहुत, लेकिन सबसे ज़्यादा नीतीश कुमार के नाम की चर्चा है, क्योंकि नीतीश कुमार को कुछ लोगों ने प्रधानमंत्री का एक बेहतर उम्मीदवार मान लिया है। प्रधानमंत्री के उम्मीदवारी के साथ नीतीश कुमार के नेतृत्व में लड़े जाने वाले तमाम बातों को भी स्पष्ट किया गया है। खैर, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, नीतीश कुमार के बारे में क्या सोचते हैं, ज़रूर बताइएगा। इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का।
बड़ी खबर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि एक बार फिर लालू प्रसाद यादव के लिए 2024 को मजबूत किया गया है। और ऐसे में लालू प्रसाद यादव के चाहने वाले लोगों ने बताया कि हम सभी उम्मीद करते हैं कि लालू प्रसाद यादव के खिलाफ बीजेपी कोई भी ऐसा दाव नहीं चलेगी, लेकिन अगर वो चलते भी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, चलने दीजिए, उनके संघर्ष को करने दीजिए। वह लड़ाइयों में अपना जितना ही ज़्यादा पैर मारेंगे, जितना ही हाथ पांव मारेंगे, वह उतना ही ज़्यादा दलदल में फंसते जाएंगे। बड़ी और महत्वपूर्ण खबर यह है कि मल्लिकार्जुन खड़गे ने 2024 के चुनाव में अपनी तैयारियों को संपन्न कर लिया है। लंबे वक्त के बाद में जी लगातार तैयारियों को संपन्न करते नजर आए हैं। हालांकि उम्मीद वह कर रहे हैं कि इस बार नया करने के लिए, बेहतर करने के लिए लोगों का सपोर्ट मिलेगा और इस बार चुनाव हारने के बाद में कुछ चीज़ों को सीखने का जो मौका लगा उससे हम सभी सीख कर आगे आएंगे। बड़ी खबर यह भी है कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था को बदलने वाले महान नेता के तौर पर अब तेजस्वी यादव को देखा जा रहा है। लोगों ने कहा है कि तेजस्वी ने ये कदम जब उठाया, जब महिलाओं से लेकर के पुरुषों तक जी खुशी का माहौल देखा जा रहा है। शिक्षा अच्छी मिलेगी, व्यवस्थाएं अच्छी मिलेगी तो लोग स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को ज़रूर पढ़ाएंगे। खैर, आज इस वीडियो को देखने के लिए दिल से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।